रहमान अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, welcome to my YouTube channel. जैसा कि आपको पता है कि हमने पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहान की तैयारी का सिलसिला शुरू किया हुआ है। पहले मैंने आपके साथ मैथ और करंट अफेयर और एजुकेशन हायरार्की के बारे में नोट्स शेयर कर दिए थे। आज हम चलते हैं जी general science की तरफ चलते हैं जी। general science का आज मैंने टॉपिक आपके लिए स्टार्ट किया है। इंशाल्लाह general science को भी ये पाँच से दस वीडियोज़ में आपके सारे मैं नोट्स कंप्लीट कर दूंगा और आप लोगों के साथ ये साथ साथ मैं शेयर भी करता जा रहा हूँ। नेक्स्ट जी चलते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है जी general science का, heat from sun comes to earth by, क्या पूछना चाह रहा है कि ये, और ये भी सारे क्वेश्चन जो हैं जी PPSC और एफपीएससी के पास्ट पेपर्स में से ही मैंने लिए हैं। ये सारे पेपर्स पेपर्स में आ रहे हैं और, और कॉमनली आते हैं। तो क्या क्या पूछ रहा है जी, हीट जो है सन से अर्थ में कैसे आती है? कंडक्शन के जरिए आती है, कन्वेक्शन के जरिए आती है, रेडिएशन के जरिए आती है या ऑल ऑफ अबव। तो थोड़ा सा आप समझने की कोशिश करें, आप इसकी लॉजिक जब समझ लेंगे तो फिर आपका क्वेश्चन हर वक्त हमेशा के लिए आपके लिए आपको आपके माइंड में आ जाएगा, आपको हमेशा कभी ये भूलेगा नहीं। तो कंडक्शन, कंडक्शन आपको पता है, कंडक्शन जो होता है, कंडक्शन तो सॉलिड्स के लिए होता है। कंडक्शन में भी हीट ट्रांसफर होती है, लेकिन इसमें सॉलिड्स में आपको कोई ना कोई मीडियम चाहिए होता है। उसके बाद कन्वेक्शन है। कन्वेक्शन आपको पता है ये लिक्विड्स में होता है, इसमें लिक्विड या गैसेज गैसेज वगैरह इसके लिए हमें जो, जो है ना चाहिए होती हैं इसके लिए मीडियम। उसके बाद रेडिएशन, रेडिएशन रेडिएशन के लिए कोई मीडियम नहीं चाहिए होता है। तो रेडिएशन क्योंकि सन से ज़मीन के दरमियान कोई कोई मीडियम नहीं होता, तो इसलिए सन से अर्थ में जो हीट है वो रेडिएशन के ज़रिए से जहाँ पे ट्रांसफ़र होती है। नेक्स्ट नंबर टू है, rainbow is form due to, rainbow जो है वो क्यों बनती है? रिफ्लेक्शन से, रिफ्रैक्शन से, स्कैटरिंग से या डिस्पर्शन से? ये तो ये इसका करेक्ट आंसर है जी डिस्पर्शन। इसको थोड़ा सा इसका कंसेप्ट समझ लें। जब भी लाइट किसी प्रिज्म से गुजरती है तो वो डिस्पर्स हो जाती हो जाती है, वो सात रंगों में डिस्पर्स हो जाती है, वो सात रंगों में टूट जाती है। इसी तरह जब बारिश होती है ना, तो बारिश में जब उसमें पानी के कतरे होते हैं, जो पानी के ज़रात होते हैं, वो एटमॉस्फेयर में मुअल्लक हो जाते हैं, एटमॉस्फेयर में ठहर जाते हैं, तो वो एज ए प्रिज्म का काम करते हैं। जब उसके ऊपर सूरज की रोशनी पड़ती है तो उसमें से गुजर के सूरज की रोशनी सात रंगों में बट जाती है, सात रंगों में टूट जाती है, तो उसको हम कहते हैं जी ये रेनबो बन गई है, इसको हम कौसे कज़ा कहते हैं। ये ये डिस्पर्शन होती है जी। नेक्स्ट आपका तीसरा क्वेश्चन है, density of water is maximum at, पानी की डेंसिटी जो है वो सबसे ज़्यादा किस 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 डिग्री पे होती है, किस कौन से टेम्परेचर पे होती है? Zero degree Celsius, hundred degree Celsius, four degree Celsius and three point nine eight degree Celsius. तो इसका करेक्ट आंसर है three point nine eight degree Celsius. लेकिन अगर थ्री पॉइंट नाइन एट ना दिया गया हो, आमतौर पे पेपर में वो थ्री पॉइंट नाइन एट नहीं देता, सिर्फ फोर ही दे देता है, तो फोर भी करेक्ट होता है। लेकिन इसका बिल्कुल एग्जैक्ट जो है थ्री पॉइंट नाइन एट है, अगर थ्री पॉइंट नाइन एट ना दिया तो आप इसको फोर भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं जी क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर है, A jet engine works on principle of conservation of dash. क्या जी, जेट इंजन जो है वो कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है? तो जेट इंजन लीनियर मोमेंटम के प्रिंसिपल पे काम करता है। अगर लीनियर मोमेंटम का ऑप्शन ना दिया गया हो तो लीनियर मोमेंटम को हमने न्यूटन थर्ड लॉ से डिराइव किया हुआ है, तो न्यूटन थर्ड लॉ भी करेक्ट होता है। कभी कभी ये लीनियर मोमेंटम का ऑप्शन दे, दे देता है पेपर में और कभी दे देता है जी न्यूटन थर्ड लॉ। तो आप लीनियर लीनियर मोमेंटम अगर दिया हो तो ये भी करेक्ट है, अगर न्यूटन थर्ड लॉ दिया है तो फिर भी करेक्ट है। मास, एनर्जी और एंगुलर मोमेंटम ये सारे गलत होते हैं, ये रॉन्ग आंसर होते हैं। Next ji, imperfection of eye astigmatism is corrected by. अगर किसी इंसान को एस्टिग्मेटिज्म आइज का हो जाता है तो वो कैसे करेक्ट होती है? कनकेव लेंस से होती है, सिलेंड्रिकल लेंस से होती है, कन्वेक्स लेंस से होती है, एनीवन। तो सबसे पहले आप ये समझ लें कि आइस आई एस्टिग्मेटिज्म होता क्या है। आई एस्टिग्मेटिज्म जब जिस बंदे को हो जाए तो उसको वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइंस इकट्ठी नज़र नहीं आती। हॉरिजॉन्टल और इकट्ठी और और वर्टिकल लाइंस क्या मतलब है? जब कोई अब टेबल वगैरह या कोई डब्बा वगैरह ड्रा होता है ना तो उसमें उस इंसान को उसमें डिफरेंस नज़र नहीं आता है कि ये वर्टिकल लाइन है या हॉरिजॉन्टल लाइन है। तो अगर किसी बंदे को आई एस्टिग्मेटिज्म हो जाए तो उसको हम convex lens, cylindrical lens, convex concave lens या एनीवन, तो इस, वो किससे क्लियर होता है जी? सिलेंड्रिकल लेंस से ये क्लियर होता है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन नंबर सिक्स है जी, an oil drop spread over water because. क्या पूछना चाह रहा है कि जो कोई भी तेल का कतरा है, ऑयल का जो ड्रॉप है वो पानी के ऊपर क्यों तैरता है, उसके ऊपर क्यों स्प्रेड हो जाता है? Oil is lighter than lighter than water, oil is more viscous, oil does not mix with water, surface tension of oil is much smaller than of water. तो इसका करेक्ट आंसर है option number D. Surface tension जो होती है ऑयल की, आप पानी को पा, आप पानी के कंटेनर में ऑयल को डाल दें, आप ऑयल का एक कतरा डाल दें या ऑयल का एक लीटर आप किसी पानी के बर्तन में डाल दें तो आप देखते हैं कि ऑयल पानी में मिक्स नहीं होता, उसके ऊपर वो तैरना शुरू कर देता है। वो क्यों तैरता है? क्योंकि जो ऑयल है उसकी सरफेस टेंशन पानी से थोड़ी होती है, इसलिए वो ऊपर उसके तैरना शुरू कर देता है। Next ji, in a laser all atoms emit light waves of dash. कि जो लेज़र है उसके जो उसके जो एटम्स हैं वो वो को, कौन सी लाइट जो है ना वो वो एमिट करते हैं, वो खारिज करते हैं। Same frequency, same amplitude, same phase, all of above. तो जो लेज़र की लाइट है वो सेम फ्रीक्वेंसी वाली लाइट की वेव्स को एमिट करते हैं, इसीलिए जो लेज़र की लाइट होती है वो बिल्कुल आपने देखा होगा बिल्कुल सीधी चलती है, क्योंकि उनकी फ्रीक्वेंसी सबकी सेम होती है। जितनी भी उसकी लाइट की वेव्स होती हैं वो बिल्कुल सीधी होती हैं। अगर एक वेव जो है ना पचास पचास मीटर की पचास मीटर की डिस्टेंस कवर कर रही है तो सारी की सारी पचास ही करेंगी, वो बिल्कुल एक नुक्ते की तरह वो सा, सारी सफ़र करती हैं। नेक्स्ट जी, Alternation current AC is converted into direct current DC by, अब इसका क्या आंसर है जी? ट्रांसफार्मर, डायनेमो, ऑसिलेटर, रेक्टिफायर। के एसी को डीसी में कौन कन्वर्ट करता है? अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में कौन कन्वर्ट करता है? इसका राइट आंसर रेक्टिफायर है। अब इसको थोड़ा सा इस तरह समझ लें। अभी हमारे आजकल जो है ना मार्केट में बड़े चल रहे हैं डीसी इन्वर्टर। तो डीसी इन्वर्टर को कौन, हमारे पास जो जो हमारे पास जो चल रहे हैं एसी, जो हमारे डीसी इन्वर्टर आए हैं, तो वो वो डीसी को एसी में कन्वर्ट कर रहा है, उसको हम इन्वर्टर कहते हैं। तो जो एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है वो रेक्टिफायर होता है। इस तरह आप इस मिसाल से भी इसको याद कर सकते हैं। नेक्स्ट जी क्वेश्चन नंबर नाइन है। Question number nine, the force by which a body attracted towards the centre of earth is called. किस फोर्स से कोई भी जिस्म ज़मीन की तरफ खींचा जाता है? आपने देखा होगा कोई भी जिस्म है, आप किसी को भी छत से गिराएं, कोई भी चीज़ फेंकें तो वो किधर आती है? ज़मीन की तरफ आती है, ऊपर या दाएं बाएं कहीं भी नहीं हो जाती, आखिरकार वो ज़मीन पे ही आके गिरती है। आप चाहे किसी कोई भी पतंग उड़ा लें, उसको भी छोड़ दें तो वो, वो चाहे कितनी ही दूर जाके गिरे, वो गिरेगी एटलीस्ट जाके आखिरकार ज़मीन पर ही गिरेगी। तो वो वो कौन सी फोर्स है जो जो किसी भी जिस्म को ज़मीन की तरफ खींचती है? वो होती है ग्रेविटेशनल फोर्स। नेक्स्ट जी नंबर टेन है, kinetic energy of body depends upon. Kinetic energy किस पर इन्हिसार करती है? Mass, gravity and height, mass only, velocity only, both mass and velocity. तो आपको पता है काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला क्या होता है? Kinetic energy is equal to one over two m v square, एक बटा दो m v square, m for mass, v for velocity. तो इसके इसके फार्मूले में दोनों चीज़ें आ रही, आ रही होती हैं, मास भी और वेलोसिटी भी। तो इसका डी आंसर जो है वो करेक्ट होगा। Next ji Boyle's law states that, Boyle's law की स्टेटमेंट भी अक्सर पूछी जाती है पेपर में, इसको आपने पक्का याद कर लेना है। तो बॉयल्स लॉ की स्टेटमेंट जो डी वाली वो करेक्ट है, pressure is inverse inversely proportional to volume, ये इसकी डी वाली करेक्ट है। नेक्स्ट जी question number twelve, As a train approaches us, the frequency or shrillness of its whistle increases. This phenomena is explained by. क्या पूछना चाह रहा है कि जब ट्रेन आ रही होती है, जैसे जैसे हमारे करीब आ रही होती है तो उसका जो हार्न होता है वो तेज़ होता जाता है। हालांकि उसका हॉर्न तेज़ नहीं होता, हॉर्न उसका उसी स्पीड से ही उसी उसकी लाउडनेस होती है जो हो, हो रहा होता है। लेकिन क्या हो रहा है, आस्ता उस आस्ता उसका डिस्टेंस हमसे करीब आ, आ रही होती है, उसका डिस्टेंस कम हो रहा होता है। तो हॉर्न तेज़ नहीं होता, डिस्टेंस कम हो जाता है। तो जैसे जैसे डिस्टेंस कम होता जाता है किसी भी चीज़ का, तो जब ऑब्जेक्ट और कोई भी जो लाउडनेस है उसका जब हार्न जो लाउड कोई भी वॉइस और ऑब्जेक्ट का जब डिस्टेंस कम होता जाता है तो उस उसके दरमियान जो उसकी फ्रीक्वेंसी हाई होती जाती है और इसको हम कहते हैं डॉपलर लॉ। ये डॉपलर लॉ की स्टेटमेंट होती है। नेक्स्ट जी Question number thirteen, question number thirteen है जी the term acceleration mean, acceleration की डेफिनेशन पूछ लेते हैं अक्सर जी। Rate of change of velocity आपको पता है, maximum speed of vehicle, rate of change of time, rate of change of distance, ये सारे गलत हैं, तो ठीक इसका क्या जी rate of change of velocity, ये आपने सबने पढ़ी होगी। नेक्स्ट जी question number fourteen, minimum distance required to hear and echo. कोई भी आवाज़ को, कोई भी इको को सुनने के लिए जो मिनिमम डिस्टेंस रिक्वायर होता है वो सत्रह मीटर होता है। सत्रह मीटर से ज़्यादा जो होगा, कम अज़ कम सत्रह मीटर उसका डिस्टेंस होना चाहिए, उसके अलावा इको नहीं सुन सकते आप। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, which of following is best conductor of electricity, copper, aluminium, silver और आयरन। इनमें से जो बेस्ट इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर है वो आपने बताना है। तो अब जी ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, ये मैंने आपके लिए असाइनमेंट रखी हुई है, इसलिए मैंने इसको हाईलाइट भी किया हुआ है कि क्या मैंने ये आपको ठीक बताया है कि गलत बताया कि इलेक्ट्रिसिटी का जो बेस्ट कंडक्टर है आमतौर पे माना जाता है कि कॉपर जो होता है वो सबसे बेस्ट होता है, लेकिन मैं यहाँ पे आपको कह रहा हूँ ये सिल्वर होता है। आपने, आपकी ये असाइनमेंट है, आपने इसको सर्च करना है खुद ऑनलाइन, आप कोई भी किसी बुक से सर्च कर लें या इसको आप ऑनलाइन किसी इंटरनेट से सर्च कर लें, तो आपने मुझे बताना है कि क्या ये ठीक है या गलत है। इसका आपने ठीक आंसर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का कॉपर है, एल्यूमिनियम है या सिल्वर है, ये आपने मुझे बताना है। मैं आपको सिल्वर कह रहा हूँ, अगर आप, आप कहते हैं सिल्वर ही ठीक है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख देंगे कि सिल्वर आंसर is correct. अगर आप समझते हैं कोई और आंसर ठीक है तो आप उसका नाम लिख देंगे। फॉर एग्जांपल आप समझते हैं कि कॉपर ठीक है तो आप लिख देंगे कॉपर आंसर is correct. अगर आप ठीक समझते हैं कि सिल्वर ही ठीक है तो आप लिख देंगे सिल्वर is correct. जो बंदा ये मेरी असाइनमेंट मुकम्मल कर देगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह उसको ये pdf notes मिल जाएंगे। अदरवाइज़ मैं आपको पता है कि अपने नोट्स जो है ना सिर्फ संजीदा लोगों को शेयर करता हूँ, जो मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं, जो मुकम्मल वीडियोस देखते हैं, लाइक करते हैं और मेरे कमेंट भी करते हैं वीडियोस में, सिर्फ उनको मैं अपने नोट्स शेयर करता हूँ। दूसरे जो गैर संजीदा लोग हैं, जो, जो मेरी मेहनत को बस एवं ही ज़ाया कर रहे होते हैं, जो समझते हैं कि ये एवं ही नोट्स बन जाते हैं, उनको मैं शेयर नहीं करता हूँ। तो ये मेरी आज की टेस्ट आपकी असाइनमेंट है। अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देखेंगे तो ये आपकी ये असाइनमेंट होगी। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देंगे, इंशाल्लाह मैं आपको फिर ये नोट्स शेयर कर दूँगा। मेरा नंबर भी आपके स्क्रीन पर आपको पता है, स्टार्ट में मैंने शेयर किया था। अगर आपको नहीं, वहाँ से आपने नहीं देखा तो आप मेरा नंबर नोट कर लें, zero three double zero three nine zero four eight two five, zero तीन सौ पूरा तीन सौ नब्बे अड़तालीस पच्चीस, ये मेरा नंबर है। इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप टेक्स्ट करें कि सर मैंने अपनी वीडियो, आपकी वीडियो मुकम्मल देख ली और मैंने कमेंट भी कर दिया है, तो मैं फिर आपको ये वाले नोट्स जो मेरे हैं मैं आपको इसकी pdf भी शेयर कर दूंगा। आप इसकी फ़ोटो कॉपी, इसका प्रिंट भी ले सकते हैं, आप अपने पास इसको सेव भी कर सकते हैं। नेक्स्ट जी, tidal waves on sea is mainly due to, जी समंदर के ऊपर टाइडल वेव्स क्यों बनती हैं? रोटेशन से, रेवोल्यूशन से, gravitation effect of moon on earth, none of above. तो इसका करेक्ट आंसर है जी आंसर सी। नेक्स्ट जी, what is SI unit of power of lens?
लेंस की पावर का सिस्टम इंटरनेशनल में यूनिट क्या है? जो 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 वाट है, अर्ज है, डायोप्टर है, फैरेड है, तो इसका करेक्ट आंसर है डायोप्टर है। नेक्स्ट जी question number 18, least distance of distinct vision for human eyes. इंसानी आंख को देखने के लिए कम से कम कितना डिस्टेंस चाहिए होता है? आप अपनी बुक को देख लें, आप, आप 25 सेंटीमीटर इसका करेक्ट आंसर है। 25 सेंटीमीटर का आप कोई भी अपने पास फुटा ले लें, कोई स्केल ले लें, आप उसके उस 25 सेंटीमीटर से बुक को ज़्यादा करीब लेके आएँ फिर भी आपको सही तरह नज़र नहीं आएगा। 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा दूर ले जाएँ फिर भी आपको सही नज़र नहीं आएगा। तो 25 सेंटीमीटर जो है ये लीस्ट डिस्टेंस होता है इंसानी आँख को देखने के लिए। Next ji, what is boiling point of Kelvin scale? Kelvin scale में बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? आपको पता है कि पानी का जो बॉइलिंग पॉइंट हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड, वो जो सेंटीग्रेड में होता है सेल्सियस के स्केल में, वो क्या होता है 100। तो, तो आपको पता है केल्विन स्केल में जीरो डिग्री सेंटीग्रेड कहाँ पे होता है? 273 पे। 273 को 100 में ऐड कर लें तो 373 केल्विन बन जाएगा। 373 केल्विन इसका बॉइलिंग पॉइंट होगा केल्विन में। Pascal is SI unit of, Pascal जो है ये एसआई यूनिट किसका है? आपको पता है, ये मैं कह रहा हूँ जी प्रेशर क्या है। अब ये फोर्स, पावर और वर्क, आप, आप इस क्वेश्चन को वो बार बार रिपीट करता है और उसको चेंज करके करता है। कभी ये पास्कल पूछ लेगा, कभी फोर्स पूछ लेगा, कभी पावर पूछ लेगा, कभी वर्क पूछ लेगा। तो आपको पता है फोर्स का यूनिट न्यूटन होता है, पावर का यूनिट वाट होता है, वर्क का यूनिट जूल होता है। तो ये सारे आपने क्लियर कर लेने हैं। Radioactive elements emits, radioactive elements जो होते हैं वो क्या खारिज करते हैं? Ultraviolet rays, radio waves, alpha beta and gamma rays. तो ये तीनों जो रेज हैं अल्फा बीटा एंड गैमा ये एमिट करते हैं। Next ji, which of the following has the longest wavelength in electromagnetic spectrum? Electromagnetic spectrum में सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किस रे की होती है? एक्स रे की होती है, रेडियो वेव की होती है, इंफ्रारेड की होती है या गैमा रे की होती है? तो ये रेडियो वेव की सबसे ज़्यादा वेवलेंथ होती है। Next ji, upward force of floating is called. आप, आप देख, देखें अगर कोई जिस्म पानी में तैर रहा हो तो उसके ऊपर दो फोर्सेज अमल कर रही होती हैं। एक वो फोर्स जो उसका वजन होता है, जो उसका मास होता है, वो उसको नीचे की तरफ धकेल रहा होता है, जो ग्रेविटेशनल फोर्स उसकी होती है ना, वो उसको नीचे की तरफ खींच रही होती है। और, और एक, और एक बयोन्स फोर्स होती है जो उसको ऊपर की तरफ उछाल रही होती है, इसको हम उछाल की फोर्स कहते हैं उर्दू में। तो ये बयोन्सी जो होती है ना, ये इसकी अपवर्ड फोर्स होती है, ऊपर की तरफ उछाल की फोर्स होती है। Next ji, Raman effect is related to, Raman effect किससे रिलेट करता है जी? इंटेंसिटी ऑफ लाइट से, वेवलेंथ से, स्कैटरिंग ऑफ लाइट से या आयोनाइजिंग पावर से। तो ये स्कैटरिंग ऑफ लाइट्स के साथ ये, ये रामन इफेक्ट जो है ना, ये टर्म स्कैटरिंग ऑफ लाइट में यूज की जाती है। Next ji, question number 25, hydraulic brake used in vehicle work on. तो हाइड्रोलिक ब्रेक होती है या हाइड्रोलिक प्रेस होता है या हाइड्रोलिक लिफ्ट होते हैं, ये सारे के सारे पास्कल लॉ पे ही काम कर रहे होते हैं। Next ji, question number 6, purest form of iron. Iron की प्योरेस्ट फॉर्म कौन सी होती है? कास्ट आयरन होती है, रॉट आयरन होती है, स्टेनलेस स्टील होती है या पिग आयरन होती है? तो इसकी प्योरेस्ट फॉर्म जो है वो रॉट आयरन होती है। Next ji, Element with lowest ionization potential is, वो एलिमेंट जिसकी सबसे ज़्यादा आयोनाइजेशन एनर्जी कम होती है। आयोनाइजेशन एनर्जी आप समझ लें क्या होती है, आयोनाइजेशन एनर्जी होती है किसी भी एटम में से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो एनर्जी दरकार होती है ना, जो हमें एनर्जी देनी पड़ती है, उसे हम कहते हैं आयोनाइजेशन एनर्जी। तो आयोनाइजेशन पोटेंशियल क्या होता है जी, कि किसी भी एटम से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जितनी भी हमें एनर्जी चाहिए होती है वो हमें आयोनाइजेशन पोटेंशियल चाहिए होता है। तो सबसे कम जो होती है वो सीजियम की होती है जी, सबसे कम जो आयोनाइजेशन पोटेंशियल है वो सीजियम का होता है। वो और ये कभी कभी ये हाईएस्ट भी पूछ लेता है कि सबसे ज़्यादा किसकी है, तो अगर सबसे ज़्यादा पूछ लेता है तो वो हीलियम होती है। तो सबसे ज़्यादा हीलियम होती है, सबसे कम सीजियम होती है, ये आपने याद कर लेना है। Next ji, which element is present in all acid. Acids में कौन सा एलिमेंट, हर एसिड में कौन सा एलिमेंट प्रेजेंट होता है, आप इसको तरह इस तरह याद करें। आप तीन चार एसिड्स के नाम ज़रा पढ़ें, sulphuric acid H two S O four, आप नाइट्रिक एसिड पढ़ें एच एन ओ थ्री, आप हाइड्रोक्लोरिक एसिड को ज़रा याद करें एच सी एल। तो क्या आप में आपको कोई चीज़ कॉमन नज़र आ रही है? मीन एच एच हर एक में कॉमन आपको नजर आ रहा है ना, hydrogen, sulphuric acid H two S O four है, nitric acid H N O three या हाइड्रोक्लोरिक एसिड एच सी एल है, इसी तरह एसिटिक एसिड है। आप जितने भी आप एसिड देखेंगे उसमें एच आपको ज़रूर नजर आएगा। तो हाइड्रोजन जो है वो हर एसिड में पाया जाता है। नेक्स्ट जी, P H factor is use it use it measure. P H factor किस चीज़ को मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? Colour of liquid, acidity of liquid, density of liquid और, और टर्बिडिटी ऑफ लिक्विड। तो आपने, आपने पढ़ा होगा पीएच फैक्टर जो है जस्ट एसिडिटी ऑफ लिक्विड को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होता है। Next in question number three, which is called philosopher philosophic wool. Philosophic wool क्या होती है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आमतौर पे पेपर में अक्सर पूछा गया होता है। फिलोसफेरिक वूल क्या होती है? तो ये जिंक ऑक्साइड को फिलोसफेरिक वूल कहते हैं, ये आपने याद कर लेना। Next question number thirty one, which metal is extracted from sea water. जो समंदर के पानी से कौन सी मेटल को हम निकालते हैं वो मैग्नीशियम होते हैं, पोटाशियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, क्रोमियम। तो इसका राइट आंसर क्या है जी? करेक्ट आंसर मैग्नीशियम होगा। Next question number thirty two, white phosphorus is always kept under benzene, kerosene, ether and water. आपको पता है जो वाइट फास्फोरस होता है ना, आप अच्छा अब इसका एक, एक और एंगल से भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि कभी कभी पूछता है, अब, अब इसका करेक्ट आंसर तो वाटर है, कभी कभी इस तरह पूछ लेता है कि वाइट फास्फोरस जो है वो ऑलवेज वाटर में क्यों केप्ट की जाती है, मीन कि हर वक्त वाइट फास्फोरस को आप वाटर में ही क्यों स्टोर करते हैं, ये भी कभी-कभी पूछ लेता है। तो इसको इसलिए स्टोर करते हैं कि ये एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के साथ हाईली रिएक्टिव होती है। ये, ये जो वाइट फास्फोरस है ये ऑक्सीजन के साथ जो एटमॉस्फेरिक में ऑक्सीजन होती है उसमें हाईली रिएक्टिव होती है, उसके साथ मिलकर इसमें आग लग जाती है। आमतौर पे आपने देखा होगा जो जो शोबदाबाज होते हैं ना, शोबदाबाज भी कभी कभी क्या करते हैं जी, फलां जादूगर है वो अपने मुंह से आग निकाल रहा है, उसने क्या किया होता है, उसने अपने मुंह में फास्फोरस की टिक्की रखी होती है, ठीक है जी, वाइट फास्फोरस की टिक्की रखी होती है। जैसे ही वो मुंह से वो हवा को निकालता है, फूंक बाहर निकालता है, साथ उसके फास्फोरस निकलती है। जैसे फास्फोरस निकलती है तो वो एटमॉस्फेरिक की ऑक्सीजन के साथ वो रिएक्ट करके आग लगा देती है, तो कहते हैं जी फलाना बंदा जी मुँह से आग निकाल रहा है। तो आमतौर पर इसका क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है, जो तीन चार एंगल से इसको पूछता है कि शोबदाबाज जो है अपने मुंह से आग कैसे निकालते हैं, तो फास्फोरिक वाइट फास्फोरस उसके मुंह में होते हैं, तो वो जब वो निकलता है तो वो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के साथ मिलकर आग लगा देती है। नेक्स्ट जी question number thirty three, dry ice is, dry ice क्या होती है? ये सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड होती है। इसके चार ऑप्शन दिए होते हैं, solid ammonia, solid sulphur dioxide, dry carbon dioxide gas, solid carbon dioxide. तो ये सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड होती है dry ice. Graph question number thirty four, which one of the following is widely use in lubricant. आपको पता है आमतौर पर जितने भी लुब्रिकेंट्स होते हैं ना ये लिक्विड फॉर्म में होते हैं, लेकिन सिर्फ ग्रेफाइट ऐसा लुब्रिकेंट है, ग्रेफाइट का जो पाउडर है वो लुब्रिकेंट के तौर पर यूज़ किया जाता है, जो कि जो ग्रेफाइट है सिर्फ ये ही जो हार्ड फॉर्म में होते हैं ना, सॉलिड फॉर्म में यूज़ किया जाता है। बाकी सारे जो हमारे लुब्रिकेंट्स होते हैं वो लुब्रिकेंट क्या होता है, लुब्रिकेंट वो चीज़ होती है जो दो रगड़ने वाली चीज़ों के दरमियान लगा के उसको मालिश मुलायम किया जाता है। जो हमारा फॉर एग्जाम्पल मोबिल ऑयल होता है ना, मोबिल ऑयल वगैरह इंजन में हम यूज़ करते हैं तो ऑयल लगा देते हैं या ग्रीस लगा देते हैं, ये हमारे लुब्रिकेंट्स होते हैं। तो ग्रेफाइट भी होता है, ये सॉलिड हमारा लुब्रिकेंट के तौर पर यूज़ होता है जी। Next question number thirty five, which one of the following is major constituent of petrol. Petrol का सबसे अहम हिस्सा कौन सा होता है? ऑक्टेन होता है। आपको पता है जो पेट्रोल की क्वालिटी है ना वो ऑक्टेन नंबर से उसको मेजर किया जाता है कि ये पेट्रोल खालस है या ना खालस है, इसमें कितनी इसमें मिक्सिंग की हुई है, तो ऑक्टेन नंबर से ही इसको जो पेट्रोल की क्वालिटी इसको चेक किया जाता है। तो इस क्वेश्चन को इस तरह भी पूछा जाता है कि, कि पेट्रोल की क्वालिटी किस तरह मेजर की जाती है, तो ये ऑक्टेन नंबर से इसको मेजर किया जाता है। कभी कभी ये पूछ लेता है ऑक्टेन number is used for, किसके लिए, फिर नीचे ऑप्शन दे दिए होते हैं जी, इसको दूध की क्वालिटी को मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसको पेट्रोल की क्वालिटी के लिए इस्तेमाल इस्तेमाल किया जाता है, या इसको शुगर की क्वालिटी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका क्या जो ऑक्टेन नंबर होता है ये पेट्रोल की क्वालिटी को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होता है। What is the term Agmark use? Agmark use बड़ी इंपॉर्टेंट टर्म है, आमतौर पे सभी ने सुनी होगी। तो ये ग्रेडिंग वेरियस एग्रीकल्चर कमोडिटीज़, मुख्तलिफ जो ज़रूरी हमारे हालात होते हैं उनको उनकी ग्रेडिंग करने के लिए एगमार्क टर्म यूज़ की जाती है जी। Grading battery tyres, grading polyester textile, grading engine lubricant, lubricating oil, ये सारे फॉल्स हैं। जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला है। नेक्स्ट जी question number thirty seven, question number percentage of carbon in one molecule of carbon dioxide is approximately 12.773%, 72.7%, 80%, 27.3। आप थोड़ा सा कार्बन डाइऑक्साइड को माइंड में लेके आए। कार्बन डाइऑक्साइड का फार्मूला क्या होता है? CO2।
एक कार्बन का और दो ऑक्सीजन के। तो कार्बन कौन सी हो गया, तीसरा हिस्सा हो गई ना, तो यहाँ पे देखें तीसरा हिस्सा के करीब करीब कौन है, 27.3 है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, 27.3। इस तरह आप इसको, आप जब लॉजिक माइंड में रखेंगे तो फिर आपको ये हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। जब आप लॉजिक नहीं याद करेंगे, जस्ट आप नोट्सों से या बुक से इसको पढ़ेंगे कोई भी क्वेश्चन, तो आपको याद फिर थोड़ी देर के रहेगा, लेकिन उसके बाद फिर ये दोबारा आपको भूल जाएगा। तो इसलिए आपने लॉजिक ज़रूर माइंड में रखनी है। Next ji, commonly use washing soda is, जो जिसको हम मीठा सोडा कहते हैं। तो वॉशिंग सोडा जो होता है आमतौर पे ये किस लिए यूज़ किया जाता है जी, इसका जो साइंटिफिक नाम है ना, जो हमारा जो केमिस्ट्री में इसको यूज़ करते हैं, वो सोडियम कार्बोनेट होता है। Sodium bicarbonate, sodium carbonate, sodium chloride, magnesium chloride. तो इसका जो साइंटिफिक नाम है वॉशिंग सोडा का वो होता है जी सोडियम कार्बोनेट। नेक्स्ट जी, the sound wave in audible range has frequency in the range of, जी वो कौन सी फ्रिक्वेंसी है जो इंसानी कान सुन सकता है, इंसान का कान सुन सकता है, वो 20 हर्ट्ज़ से 20,000 हर्ट्ज़ के दरमियान होनी चाहिए। अगर 20,000 हर्ट्ज़ से कम होगी फिर भी इसकी इंसानी आंख इसको नहीं सुन सकेगा, और 20,000 हर्ट्ज़ से ज़्यादा होगी तो फिर भी इंसानी आंख, इंसानी कान से वो आवाज़ नहीं सुनी जा सकेगी। इसी तरह next ji, which of the following gas is mainly used in green house effect. Green house effect में कौन सी गैस आमतौर पर इस्तेमाल की जाती है? Sulphur dioxide, carbon monoxide, hydrogen sulphide, carbon dioxide. तो ग्रीन हाउस इफेक्ट में आमतौर पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस इस्तेमाल की जाती है। Next ji, which is the lightest element of periodic table. Periodic table का सबसे लाइटेस्ट एलिमेंट कौन सा है? हाइड्रोजन होता है जी। हाइड्रोजन, हीलियम, सोडियम, मरकरी। तो आपको पता है हाइड्रोजन सबसे लाइटेस्ट एलिमेंट होता है। कभी कभी ये पूछ लेता था कि which is the lightest gas of periodic table, तो लाइटेस्ट गैस भी हाइड्रोजन ही होती है। Next ji, aqua regia is mixture of, aqua regia किस चीज़ का मिक्सचर होता है? Hydrochloric acid and nitric acid, sulphuric acid and hydrochloric acid, sulphuric acid and nitric acid. तो एक्वा रेजिया जो होता है जी, ये इतना पावरफुल, इतना पावरफुल मिक्सचर होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड का। इसमें थ्री, थ्री रेशो वन की होती है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है ये इसमें तीन हिस्से हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है और एक हिस्सा नाइट्रिक एसिड होता है। ये भी आमतौर पर पूछ लेता है कि एक्वा रीजिया में परसेंटेज कितनी होती है हाइड्रोक्लोरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड की, इसमें रेशो कितनी होती है। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड तीन हिस्से और नाइट्रिक एसिड एक हिस्सा होता है। तो ये इतना पावरफुल होता है कि इसमें गोल्ड भी पिघल जाता है। तो, तो इसको इस तरह भी मोल्ड करके क्वेश्चन पूछ सकता है कि ऐसा मिक्सर जिसमें गोल्ड को पिघलाया जाता है, जिसमें गोल्ड को डिज़ॉल्व किया जाता है, कि gold dissolving mixture is known as aqua regia. और उस, उसकी क्या जी इसमें कौन कौन से एसिड शामिल होते हैं? हाइड्रोक्लोरिक एसिड और nitric acid. Next question number forty three, permanent hardness of water is due to process of. Permanent hard hardness of water, जो परमानेंट मुस्तकिल भारा पानी जो होता है ना, वो क्यों होता है? सल्फेट ऑफ कैल्शियम और मैग्नीशियम से। Sodium bicarbonate, magnesium peroxide, none of above, ये सारे गलत होते हैं। पहले वाला होता है सी sulphate of calcium and magnesium, इसको थोड़ा सा वो चेंज भी कर देता है, कभी कभी वो कह देता है calcium sulphate and magnesium sulphate, तो फिर वो भी ठीक होता है। कैल्शियम सल्फेट और मैग्नीशियम सल्फेट ये अलग अलग करके लिखते फिर भी ठीक है, या इस तरह पूछ ले sulphate of calcium and magnesium, फिर भी ठीक होता है। Next ji question number forty four, elements that that show property of both metal and non metal are called. ये शो के थोड़े स्पेलिंग मिस्टेक मुझसे हो गई है, आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा। Elements that show property of both metal and non metal, ऐसे एलिमेंट जो मेटल और नॉन मेटल दोनों की प्रॉपर्टीज शो कर रहे होते हैं, मेटल्स और नॉन मेटल्स की, तो उसको हम मेटलॉइड्स कहते हैं। एलोट्रोप्स, मेटलॉइड्स, एलाइड्स, कोलाइड्स, तो ये इसका करेक्ट आंसर बी है, ये होता है जी metalloids. Next, most ductile element among the following. Most ductile element कौन सा होता है जी? गोल्ड है, सिल्वर, आयरन है या कॉपर है? तो इसका करेक्ट आंसर गोल्ड है। डक्टाइल आप समझ लें क्या होता है। डक्टाइल आप यूं समझ लें, इसकी मिसाल इस तरह मैं देता हूँ कि अगर एक ग्राम ये सारे एलिमेंट जितने भी नीचे लिखे हुए हैं इन सब का एक एक ग्राम लिया जाए और उसकी आप उसको खींच के उसकी तार बनाएं, तो सबसे लंबी तार जो होगी ना, सबसे लंबी वायर जो होगी वो गोल्ड की बनेगी। ठीक हो गया जी। जो सबसे समझने का जो थोड़ा जो, जो सबसे ज़्यादा खींचा जा सकता है, जो टूटता नहीं है, वो गोल्ड होता है। ठीक है, आपने देखा होगा, आप, आप रबड़ है ना, रबड़ को खींचें कितना को लंबा हो सकता है, ए, एक टाइम आएगा वो टूट जाता है। इसी तरह सिल्वर है, सिल्वर की आप तार बनाते जाएँ, उसको खींचते खींचते जाएँ खींचते जाएँ, वो बारीक बारीक होती जाएगी, आहिस्ता आहिस्ता एक वक्त आएगा वो टूट जाएगी। लेकिन गोल्ड की तार जो होती है ना, गोल्ड की जो वायर है, आप इसको सबसे ज़्यादा लंबा कर सकते हैं, सबसे ज़्यादा ये, ये फैल सकती है। तो ये डक्टाइल जो होता है ना एलिमेंट, वो एलिमेंट होता है जिसको हम ज़्यादा एक वायर जो है लंबी उसको खींच सकते हैं। तो एक ग्राम इन सब की आप ले लें तो सबसे लंबी वायर जो है वो गोल्ड की बनेगी। नेक्स्ट जी फोर्टी सिक्स है, Which of the which of the two metals are mixed in manufacturing stainless steel? Stainless steel को बनाने में कौन कौन सी मेटल यूज होती हैं? अच्छा, ये 46 जो है ना, ये भी दो तीन तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। Zinc and chromium, nickel and chromium, chromium and iron, nickel and iron. तो इसका करेक्ट आंसर है क्रोमियम एंड आयरन। अब इसको किसी और एंगल से कैसे वो पूछेगा, इस तरह से पूछ सकता है जी कि जो स्टेनलेस स्टील है उसको, इसको जंग क्यों नहीं लगता, ठीक है जी, इसको क्रोजन क्यों नहीं होता। तो जो क्रोजन होता है ना, वो क्रोमियम की वजह से स्टेनलेस स्टील को जंग नहीं लगता। समझ आ गई जी। तो इसको आमतौर पे इस वजह, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता था कि स्टेनलेस स्टील को जंग क्यों नहीं लगता, तो स्टेनलेस स्टील को जो क्रोजन है वो इसलिए नहीं लगता क्योंकि उसमें क्रोमियम होता है। नेक्स्ट जी Which of the following element is good conductor of heat but bad conductor of electricity? आमतौर पे ऐसा होता नहीं है, जो भी एलिमेंट हीट का कंडक्टर होता है वो, वो इलेक्ट्रिसिटी का भी कंडक्टर होता है, लेकिन एक ऐसा एलिमेंट है जो हीट का तो कंडक्टर है लेकिन इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर नहीं है, वो होता है mica. Nickel, manganese, chromium, mica, ये सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, तो जो करेक्ट आंसर है जी mica. Next question number 48, hydraulic acid is also known as muriatic acid, picric acid, uric acid and nitric acid. तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड को म्यूरेटिक एसिड भी कहते हैं। नेक्स्ट जी 49 क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49 जी, which element is known as quick silver? Silver, platinum, mercury, bismuth. तो जो क्विक सिल्वर है वो मरकरी को हम कहते हैं। नेक्स्ट जी क्वेश्चन नंबर 50 है, acid present in Wegener, vinegar. तो acid present in vinegar, vinegar जो सिरका में जो होता है जी, सिरके में कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है, वो ऑक्सैलिक एसिड है, मैलिक एसिड है, कार्बोनिक एसिड है, एसिटिक एसिड है। तो विनगार में एसिटिक एसिड पाया जाता है। ये थे जी आज के आपके पाँच, ए, पचास क्वेश्चन, ये मैंने लिखा हुआ है कंटिन्यू। अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पचास क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा, जैसे वो भी मेरे पचास क्वेश्चन इसमें शेयर कर दूंगा, पूरे सौ क्वेश्चन हो जाएंगे। सौ क्वेश्चन पूरे करके ये वाले नोट्स में मुकम्मल करके आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। आपको मैंने असाइनमेंट दिया स्टार्ट में, आपको पता फिफ्टीन क्वेश्चन, उसको आप क्लियर करके मुझे कमेंट्स कर दें। जो बंदा कमेंट कर देगा उसको मैं अपने रेगुलर स्टूडेंट्स में लिस्ट में शामिल कर लूँगा। अपने रेगुलर व्यूअर्स के अलावा मैं किसी के साथ अपने नोट शेयर नहीं करता हूँ। अगर आप रेगुलर स्टूडेंट लिस्ट में शामिल होना चाहते हैं तो आप वीडियो को लाइक करें, नीचे कमेंट कर दें। ये मेरा नंबर आपके सामने है 03003904825, इसमें आप मुझे व्हाट्सएप करते हैं, मैं आपको अपने रेगुलर स्टूडेंट्स की लिस्ट में शामिल करके आपको सारे नोट्स भी शेयर कर दूंगा। नेक्स्ट इंशाल्लाह आपके साथ मुताला पाकिस्तान, कंप्यूटर साइंस, उर्दू, इस्लामियात, ये सारे भी आपके साथ मैं ये, ये काम स्टार्ट करने वाला हूँ और साथ साथ हम सारे चलेंगे और हर टॉपिक पे पचास पचास की वीडियो बना के मैं शेयर करता जाऊंगा। इंशाल्लाह दस दस या पंद्रह पंद्रह वीडियोस में सारे टॉपिक्स मुकम्मल करके आपके पेपर की हंड्रेड परसेंट तैयारी मुकम्मल हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।